Hello students, today we learn our second semester chapter 8 Who is heavier? Heavier यानी कि भारी चीज़। भारी और हल्का हमें आसानी से पता चलता है कि जो चीज़ हम उस आसानी से उठा सकते हैं वो हल्की, और जो चीज़ उठाने में हमें वज़न लगता है वो भारी यानी कि हेवी। तो गुड़ और ग्राउंड नट्स, गुड़ यानी कि हम जो रोज़ गुड़ खाते हैं वो, और ग्राउंड नट्स यानी मूंगफली। तो आपको सुन के ही पता चलता है कि कौन सी चीज़ भारी होगी और कौन सी हल्की। Shabnam love to eat jaggery and groundnuts. One day she bought one K G of jaggery and one K G of groundnuts. वो दोनों चीज़ एक एक के जी लेती है, लेकिन जो ग्राउंड नट्स होते हैं वो दिखने में हल्की होती है, उठाने में हल्की होती है, लेकिन उसकी बैग हमेशा ज़्यादा लगती है, और गुड़ की वज़न ज़्यादा होता है लेकिन उसकी बैग कम होती है। इसी तरह उसको उठाने में उसको पता चलता है कि कौन सी भारी है और कौन सी हल्की है। इसी तरह सारे एग्जाम्पल दिए हैं कि कौन सी चीज़ भारी और कौन सी हल्की। उसके बाद है पंपकिन टोमेटो पंगा। This is the playground where tomatoes came to play every day. यानी कि टोमेटो और पंपकिन है वो शीसो यानी कि हम जो गार्डन में खेलते हैं सीसो, उसके ऊपर खेल रहे हैं। One day a big pumpkin comes and sits on one side of the seesaw. एक साइड पे पंपकिन बैठती है लेकिन उसका वज़न ज़्यादा होता है वो तो वो नीचे चला जाता है। तो वो टोमेटोज़ को बोलती है कि आप भी यहाँ पे आ जाओ। तो little tomato start climbing on the other side, one two three four five, यानी कि दूसरी साइड टोमेटोज बैठते हैं लेकिन लेकिन टोमेटोज़ का वज़न तो कम होता है, तो ट्वेंटी फाइव तक वो लोग बैठे फिर भी वो पंपकिन का वज़न इस साइड नहीं कर सके। इसी तरह वो लोग खेलते रहे। फिर how many pumpkins can balance you on the seesaw. तो पंपकिन और मैंगो का जो बैलेंस होता है उसमें भी उसने कैसे किया होगा वो है। फिर double her weight. Bharti's parents have a different way of celebrating Independence Day. Bharti के पेरेंट्स वो अलग तरीके से मनाते हैं। Bharti was born that day, they buy sweets double of Bharti's weight. यानी कि वो उस दिन भारती के बर्थडे के दिन जितना भारती का वज़न है उससे डबल मिठाइयाँ बेचते हैं, डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, लोगों को खिलाते हैं। When Bharti was born she was three K G. जब उसका जन्म हुआ तो उसका वेट था three K G. Today is Independence Day and Kunj mama is five years old. तो उसका वज़न फाइव ईयर्स ओल्ड हो गया। तो she is twenty eight K G now, यानी कि उसका अभी वज़न है ट्वेंटी एट के जी।
Yum yum khichdi. Vanna heard about a new dish on the radio. Vanna radio पे खिचड़ी के बारे में सुनती है और वो बनाने की ट्राई करती है। He wants to try making it. When he notes down how to make it he gets confuse. तो जब वो बनाने गई तो वो कंफ्यूज हो गई कि कितने चम्मच में चावल लूँ, कितनी चम्मच दाल लूँ, कितनी चम्मच हींग डालूँ, तो वो उल्टा पुल्टा कर देती है। देखिए कैसे। Pour two spoons of water in the pot. वो दो चम्मच ही पानी लेती है। Boil the water and add one pinch of dal, और एक चम्मच ही दाल डालती है। Half K G red chilli powder, वो आधा किलो जितना रेड चिली पाउडर डाल देती है, जबकि उसके दाल चावल वो हाफ के जी लेना चाहिए। वन बाउल सॉल्ट, एक पूरा कटोरा भर के वो सॉल्ट डाल देती है। तो वो खिचड़ी कैसी बनी होगी देखिए। Now put a spoon of rice, और एक चम्मच वो राइस डालती है। Add two pans and eight glasses of mustard seeds, यानी कि वो दो पीस डालती है, मटर डालती है और एट ग्लास मस्टर्ड सीड यानी कि राई डालती है। Finally add one K G of onion, उसके बाद एक के जी ऑनियन डालती है, यानी कि जो मेज़र उसको खिचड़ी बनाने में चाहिए उसका वो उल्टा पुल्टा कर देती है और वो अलग अलग बन जाती है और एकदम स्वादलेस टेस्टलेस बन जाती है। तो उसको कौन सी कौन सी चीज़ें कैसे लेनी चाहिए, वन के जी राइस लेनी चाहिए, हाफ के जी दाल लेनी चाहिए, फिर टू हंड्रेड जितना, टू हंड्रेड ग्राम जितना पीस चाहिए, वाटर एट ग्लासेस चाहिए। इस तरह उसको हमें अच्छे से स्पेयर करके सिखाना और फिर वो खिचड़ी बनाएगी। Guess their weights and match, तो हमें मैच कैसे करना है, गेस करना है। जैसे कि एलिफेंट है तो उसका वज़न सबसे ज़्यादा होगा, फिर बैग है तो उसका वज़न कैसा होगा, फिर गाय है तो उसका वज़न कैसे होगा, बोरी है, बैग है, फिर रैबिट है, डॉग है, फिर आंट है, तो सबका चीज़ सबका वज़न अलग अलग होगा। तो हमें थिंक करके यहाँ पे वेट उसका देखना पड़ेगा। इसी तरह जो हम बाज़ार में जाते हैं तो वो व्यापारियों के पास जो लिब्रा होती है जिसको बोलते तुला, उसमें वो वज़न करते हैं। तो वो उसको कैसे करते हैं, एक साइड उसका वज़न डालते हैं और दूसरी साइड वो चीज़ डालते हैं। इसी तरह अलग अलग शेप के और अलग अलग चीज़ों के लिए अलग अलग बैलेंस होते हैं, वेट बैलेंस। जैसे कि सबसे ज़्यादा बैलेंस होता है गैस के बॉटल का, तो उसके लिए अलग वज़न का वो बैलेंस आता है। फिर अपने सोने में यानी कि गोल्ड खरीदते जाते हैं तो वहाँ पे भी उसकी बैलेंस वेट अलग होती है। वो एक डिब्बे जैसा होता है, फिर उसमें वो चीज़ डालते हैं और करते हैं। इसी तरह जो मार्केट में शाक भाजी बेचते हैं उसके पास भी कैसा होता है। फिर इसी तरह हम कोई भी ग्रोसरी ख़रीदने जाते हैं तो वहाँ पे भी उसका बैलेंस अलग अलग होता है और वो बैलेंस की कौन कौन सी साइज़ में मिलता है, जैसे कि 500 grams, 250 grams, 2 KG, 1 KG, 10 KG, इस तरह अलग अलग उसको हम बैलेंस करके फिर वेट कर कर सकते हैं। Thank you.